दोस्तों अगर आपका मोबाइल हैंग होने लग गया है ना तो क्रोम ब्राउजर के अंदर बस आपको तीन सेटिंग को बंद कर देना है, आपका मोबाइल जिंदगी में दोबारा कभी भी हैंग नहीं होगा। आपने दोस्तों देखा होगा क्रोम ब्राउजर सबके मोबाइल में दिया होता है। आप चाहे दस हज़ार का फ़ोन ले लो या फिर बीस पचास हज़ार का फ़ोन ले लो, सबके मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र दिया होता है। और इस क्रोम ब्राउज़र के अंदर अक्सर लोग जो है ब्राउजिंग करते हैं, लेकिन दोस्तों कभी आपने सोचा भी नहीं होगा इस क्रोम ब्राउज़र के अंदर तीन ऐसे सेटिंग भी दिए हैं जिसे अगर आप बंद कर देते हैं तो आपका मोबाइल ज़िंदगी में कभी भी हैंग होने का नाम नहीं लेगा, एकदम सुपर फास्ट नए जैसा हमेशा चलेगा। ठीक है, तो अगर आप जानना चाहते हैं ये तीन सेटिंग कौन से हैं जिसे बंद करने के बाद आपका मोबाइल कभी भी हैंग नहीं करेगा, तो उसके लिए इस वीडियो को आपको पूरा देखना होगा। वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कर देना। तो आइए दोस्तों मैं आपको बताता हूं आखिर इस क्रोम ब्राउजर के अंदर कौन से तीन सेटिंग अगर आप बंद कर देते हैं तो आपका जो मोबाइल है जो हैंग कर रहा है बार बार, वो हैंग होना हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। ठीक है, हमेशा आपका मोबाइल नए जैसा एकदम सुपर फास्ट चलेगा। तो उसके लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल में ये जो क्रोम ब्राउज़र है इसे ओपन कर लेंगे। ठीक है, सबके मोबाइल में ये पहले से ही डाउनलोड होकर आता है, इसे अलग से डाउनलोड करने की जरूरत नहीं होती। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहला जो सेटिंग आपको करना है उसके लिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है तीन डॉट कॉर्नर में, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको आ जाना है सेटिंग्स के अंदर। ठीक है, यहाँ पर आपको सभी सेटिंग देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले नंबर का सेटिंग करने के लिए थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है नोटिफिकेशन, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे क्रोम ब्राउजर के सभी जो नोटिफिकेशन है वो यहाँ पर ऑन हो रखे हैं। अब दोस्तों होता क्या है, इससे कैसे आपका मोबाइल हैंग हो जाता है, आइए मैं आपको बताता हूँ। ठीक है, अब जैसे ही आप अपने मोबाइल में इंटरनेट ऑन करते हैं, आप अक्सर देखते होंगे आपके मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र के इतने सारे नोटिफिकेशन तुरंत आने लग जाते हैं जिससे आपका मोबाइल हैंग हो जाता है, समझ रहे हो। तो यहाँ पर दोस्तों क्रोम ब्राउज़र से जो नोटिफिकेशन आते हैं वो ऐसे हमारे काम के होते नहीं है, तो उसे दोस्तों आप यहाँ से बंद कर दीजिए। यहाँ पर आप इसे बंद कर देंगे तो पूरा ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, जिससे जब भी आप इंटरनेट ऑन करेंगे तो आपको क्रोम ब्राउज़र से कोई भी नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा और आपका मोबाइल हैंग होने से बच जाएगा। ठीक है, तो ये पहला सेटिंग आपको यहाँ पर बंद कर देना है। इसे बंद करने के बाद आपको यहाँ से जो है बैक कर देना है। बैक करने के बाद अब आपको दूसरे नंबर का सेटिंग करना है। तो दूसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए यहाँ पर दिया हुआ है प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी, आप देख सकते हैं। तो इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों बहुत सी सेटिंग आपके काम आ सकता है, लेकिन जो दो मेन सेटिंग है वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। ठीक है, तो दूसरे नंबर की सेटिंग में आपको दो ट्रिक जो है बताने वाला हूँ, दोनों ही आपको अप्लाई करना है। ठीक है, तो यहाँ पर नीचे आएंगे, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे सेफ ब्राउजिंग दिया हुआ है। अब सेफ ब्राउजिंग तो यहाँ पर आपके मोबाइल में ऑन मिलेगा, लेकिन दोस्तों आपने ये जो सेफ ब्राउजिंग है जो ऑन कर रखा है ये स्टैंडर्ड प्रोटेक्शन पर ऑन कर रखा है, यानी कि आपको यहाँ पर फुल प्रोटेक्शन नहीं मिल रहा है। फुल प्रोटेक्शन कब मिलेगा? जब आप इसे इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन पर सेट करेंगे, समझ रहे हो।
तो आपको इसे कभी भी स्टैंडर्ड पर सेट करके नहीं रखना है, नहीं तो दोस्तों आपके मोबाइल में वायरस या फिर कोई स्पाई ऐप आ सकता है जिसकी वजह से आपका मोबाइल हैंग हो जाएगा, समझ रहे हो। तो इसीलिए आपको इसे इन्हेंस्ड प्रोटेक्शन पर सेट कर देना है, जिससे दोस्तों आपको डबल सिक्योरिटी मिलेगा। जब भी आप कोई वेबसाइट पर जाएंगे या फिर कोई भी ब्राउजिंग करेंगे, कुछ भी डाउनलोड करेंगे, तो डबल सिक्योरिटी में दोस्तों चीज़ डाउनलोड होगा, जिससे एकदम आपका मोबाइल सेफ रहेगा, समझ रहे हो। तो ये चीज़ आपको यहाँ से ऑन कर देना है। उसके जस्ट नीचे ही दिया हुआ है ऑलवेज यूज सिक्योर कनेक्शन। अब ये भी दोस्तों बाय डिफॉल्ट आपके क्रोम ब्राउजर के अंदर बंद मिलेगा, तो इसे दोस्तों आपको यहाँ से ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद दोस्तों होगा क्या, जो वेबसाइट सेफ है, मतलब समझ लो जहां पर दोस्तों एच टी टी पी एस लगा हुआ है साइड में, मतलब कि लॉक होता है ना, वो लगा हुआ है, वही वेबसाइट बस ये जो है ओपन करेगा और कोई भी अगर खतरनाक वेबसाइट है तो तुरंत ये जो है उसे ब्लॉक कर देगा, समझ रहे हो। तो ये सेटिंग आपको यहाँ से ऑन कर लेना है। तो सेकंड नंबर में आपको ये दोनों ही सेटिंग को कर लेना है, समझ गए। तो ये दोनों सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से जो है पूरा बैक आ जाना है। मैंने दोस्तों क्रोम ब्राउज़र के अंदर के दो मेन सेटिंग बता दिए हैं। अब जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट और तीसरे नंबर का सेटिंग है वो आपको बता देता हूँ, जिससे दोस्तों आपका जो मोबाइल है ज़िंदगी में कभी भी हैंग होने का नाम तक नहीं लेगा, ठीक है। अब ये तीसरे नंबर का सेटिंग करने के लिए आप डायरेक्टली जो है अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेना, ठीक है। ये जो सेटिंग बताने जा रहा हूँ ये क्रोम ब्राउज़र का ही सेटिंग है, बस वहाँ तक पहुँचने के लिए आपको सेटिंग का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। तो सेटिंग ओपन कर लेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको जो है नीचे चले आना है। नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा प्राइवेसी प्रोटेक्शन, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे तो यहाँ पर दिया हुआ है स्पेशल परमिशन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग देखने को मिलता है इंस्टॉल अननोन ऐप्स। अब इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आपके मोबाइल के जो सभी ऐप हैं वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, क्रोम ब्राउज़र को सर्च कर लेना है। ये रहा हमारा क्रोम ब्राउज़र, तो इसे आपको ओपन करना है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे इंस्टॉल अननोन ऐप्स वाला जो सेटिंग है ये क्रोम ब्राउज़र के अंदर ऑन हो रखा है। और ये दोस्तों इतना खतरनाक सेटिंग है ना, अगर आपके मतलब कि क्रोम ब्राउज़र के अंदर ये ऑन है तो आप कोई भी मतलब वेबसाइट पर जब जाएंगे ना तो ऑटोमेटिकली वहाँ की जो वायरस है या फिर बोल सकते हो ना कोई स्पाई ऐप वगैरह है, आपके मोबाइल में कब आ जाएगा, कब डाउनलोड हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। तो ये सेटिंग दोस्तों बहुत ही डेंजरस होता है। ये जो सेटिंग है अगर आपके मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र के अंदर ऑन है तो ऐसे में समझ लीजिए आपका मोबाइल हैंग होना पक्का है, समझ रहे हो। तो अगर आप चाहते हैं आपका मोबाइल हैंग ना हो तो उसके लिए दोस्तों इस सेटिंग को आपको यहाँ से बंद कर देना है। आप यहाँ पर देख लीजिए, बंद करने के बाद दोस्तों अगर आप दोबारा से ऑन करने जाएंगे तो यहाँ पर डेंजर लिखा हुआ आएगा, वार्निंग शो होता है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि ये जो सेटिंग ये खतरनाक सेटिंग है, समझ रहे हो। तो इसे हमेशा आपको बंद करके रखना है, जिससे आपका जो मोबाइल है ये पूरी तरह से सेफ रहेगा, कोई भी वायरस कोई भी स्पाई ऐप नहीं आएगा और आपका मोबाइल हैंग नहीं होगा, समझ रहे हो।
तो ये तीन सेटिंग आपको इस क्रोम ब्राउज़र के अंदर करना है, उसके बाद आपका जो मोबाइल है वो कभी भी हैंग नहीं होगा। अब मान लीजिए तीसरे नंबर वाला जो सेटिंग है वो डायरेक्टली आप सेटिंग से नहीं जा पा रहे हैं, तो आप क्या करेंगे, अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र के ऊपर लॉन्ग प्रेस करेंगे, आई बटन पर क्लिक करेंगे। कई कई मोबाइल में यहाँ पर नीचे भी ये सेटिंग देखने को मिल जाता है थर्ड नंबर वाला, ठीक है। मेरे मोबाइल में यहाँ पर नीचे नहीं दिया है, सेटिंग के अंदर दिया हुआ है, तो आपको चेक कर लेना आपके मोबाइल में कहाँ पर दिया है, समझ गए। तीनों सेटिंग आपको करना है, कोई भी सेटिंग मिस नहीं करना है। उसके बाद आपका जो मोबाइल है एकदम नया जैसा रहेगा, हैंग करने का नाम नहीं लेगा। तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thank you दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर।